आज बुद्ध पूर्णिमा है। आप सभी को बुद्ध पूर्णिमा की हार्दिक शुभकामनाएँ। बुद्ध पूर्णिमा प्रत्येक वर्ष वैशाख महीने की पूर्णिमा को मनाया जाता है, क्योंकि ये जो है अभी चल रहा महीना, ये हिंदी महीना वैशाख चल रहा है और वैशाख पूर्णिमा होती है। लेकिन वैशाख पूर्णिमा को ही बुद्ध पूर्णिमा कहा जाने लगा। इसका खास कारण है क्योंकि भगवान बुद्ध के जीवन की तीन महत्वपूर्ण घटनाएँ, भगवान बुद्ध का जन्म, उन्हें ज्ञान प्राप्ति और उनका महापरिनिर्वाण, ये तीनों ही घटनाएँ आज के दिन हुई थी, इसलिए वैशाख पूर्णिमा को बुद्ध पूर्णिमा कहा जाने लगा। आज के इस वीडियो में हम बौद्ध धर्म से संबंधित समस्त चीज़ों को शामिल करेंगे। बौद्ध धर्म की उत्पत्ति कैसे हुई, भगवान बुद्ध के जीवन चरित्र के बारे में, बौद्ध धर्म के सिद्धांत, आर्यसत्य अष्टांगिक मार्ग, बौद्ध दर्शन, बौद्ध संघ, बौद्ध संगीतियों के बारे में, हीनयान, महायान, बोधिसत्व, बौद्ध साहित्य, त्रिपिटक, अन्य पाली ग्रंथ, स्तूप, चैत्य विहार, बौद्ध धर्म की प्रसार और लोकप्रियता, समाज पर बौद्ध धर्म का प्रभाव और जैन और बौद्ध मतों के बीच में एक सामान्य तुलना। तो आइए शुरू करें। सबसे पहले हम देखें कि बौद्ध धर्म के उदय के समय की परिस्थितियाँ क्या थी। हम इतिहास पे जाएं तो उत्तर वैदिक काल, जो कि लगभग 600 ईसा पूर्व, मतलब ईसा के 600 साल पहले समाप्त हुआ, उस समय तत्कालीन समाज में कई प्रकार के परिवर्तन दिखाई दे रहे थे। विभिन्न प्रकार के सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक और धार्मिक परिवर्तनों का काल था ये। ये संक्रांति काल कह सकते हैं आप इस, इसको। राजनीतिक तौर पे देखें तो जो जनपद थे वो अब बड़े होकर महाजनपदों के रूप में परिवर्तित हो रहे थे। उस समय आपको पता होगा कि 16 महाजनपद बने थे। सबसे बड़ा महाजनपद जो है वो मगध था। सामाजिक दृष्टि से, से देखें तो ब्राह्मणों और क्षत्रियों के बीच वर्चस्व की लड़ाई चल रही थी। आर्थिक दृष्टि से समाज थोड़ा सबल हो रहा था और सबसे ज़्यादा जो परिवर्तन हो रहे थे वो धार्मिक दृष्टि से थे, क्योंकि उस समय वैदिक धर्म जो है वो अपनी कुरीतियों की वजह से लोकप्रियता खो रहा था। वैदिक धर्म में उस समय आडंबर बहुत ज़्यादा बढ़ गए थे, कर्मकांड बहुत जो है वो बढ़ गए थे, यज्ञ यज्ञों के तरह तरह के नियम हो गए थे, काफ़ी जटिल हो गए थे यज्ञों के नियम, और पशु बलि बढ़ बढ़ गई थी। इस वजह से जो है समाज में और कई प्रकार के पंथ जो है प्रचारित हो रहे थे और लोग भी जो है एक सरल धर्म की ओर आकृष्ट हो रहे थे। उसी समय लगभग कई धर्म हुए, हजारों की, की उसमें धर्म बोल दें या मत बोल दें, पंथ बोल दें, बहुत छोटे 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 हुए, आप एक ही धर्म के कई पार्ट हुए, इसलिए हमने संख्या ज़्यादा बता दी। उसमें से प्रमुख की बात करें तो आजीवक है, नित्यवाही है, संदेहवाही है, शैव है, नैरा नैनार है, जैन धर्म है, बौद्ध धर्म है। आज हम चर्चा बौद्ध धर्म की करें तो दोनों ही धर्म, मतलब अब जो मुख्य उस समय जो अस्तित्व में आया बौद्ध और जैन धर्म, बाकी तो सब हिंदू धर्म की शाखाएं थी। तो इन इनके जो संस्थापक थे वो क्षत्रिय थे।
भगवान बुद्ध के हम प्रारंभिक जीवन के बारे में देखें तो भगवान बुद्ध का जन्म पाँच ईसा पूर्व शाक्य कुल में हुआ था, शाक्य क्षत्रिय कुल में। इनका जन्म हुआ था कपिल वस्तु के निकट नेपाल की तराई में लुम्बिनी वन में। इनके पिता जो हैं, इनका नाम शुद्धोधन था और शुद्धोधन जो थे वो शाक्यगण के प्रधान थे, शाक्यगण के मुखिया थे, शाक्यगण के राजा थे, ऐसा बोल सकते हैं आप। और माता जो महादेवी थी वो कोलीगण राज्य की से थी। मतलब इनका जो रिलेशन है गौतम बुद्ध जी का, वो एक राजघराने से है। और बचपन में ही एक ऋषि ने इनकी कुंडली देख के भविष्यवाणी कर दी थी कि या तो ये महान राजा बनेंगे, चक्रवर्ती सम्राट, या फिर ये महान संन्यासी बनेंगे। तो अतः इनके पिता शुद्धोधन ने ये उन्हें लगा कि इन्हें संन्यासी तो हमें बनाना नहीं है, इसलिए हम इन्हें चक्रवर्ती सम्राट बनाए, इसलिए उन्होंने इनका लालन पालन जो है वो राजमहल में किया। और इनको दुख क्या होते हैं, दुख का नामो निशान इनको नहीं होने दिया। मतलब आम जनता पब्लिक के बीच में भी कभी ये गए नहीं, ताकि इनको कोई दुख का दुख ना हो, इनका कोई दुख का आभास ना हो। एक चीज़ और, इनके जन्म के सात सात दिन बाद इनकी चूँकि माता जी का निधन हो गया था, इसलिए इनका लालन पालन जो है वो इनकी मौसी प्रजापति गौतमी ने किया। अब हुआ यूँ कि हालांकि इनके पिता ने इनको ये बिल्कुल प्लान था कि इनको दुख, किसी प्रकार के दुख का अनुभव ना हो, इसलिए हर प्रकार के दुखों से दूर रखा। और 16 वर्ष की उम्र में, जब इनका उम्र 16 वर्ष हुई तो इनका विवाह यशोधरा से करा दिया गया। इनको एक पुत्र राहुल भी हुआ। लेकिन जैसा कि आप जानते हैं कि होता वही है जो ईश्वर चाहते हैं। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने एक बार जब नगर भ्रमण में निकले तो इनके जीवन की चार प्रमुख घटनाएं, इनके इन्होंने चार चीज़ें देखी। पहली चीज़ ये देखी कि जैसे नगर भ्रमण में निकले तो इनको सामने से एक बूढ़ा आदमी आता दिखाई दिया। तो उस समय तक इन्होंने किसी बूढ़े आदमी को नहीं देखा था। इन्होंने प्रश्न किया अपने सहकर्मियों से कि ये इतना आसक्त निर्बल क्यों है? तो उन्हें पता चला कि यार बूढ़ा, हर मनुष्य जो है समय के साथ बूढ़ा होता है, आसक्त होता है, निर्मल निर्बल होता है। फिर इसके बाद इन्होंने अगला जो अगली घटना है, अगला जो दृश्य है, वो इन्हें जो है एक बीमार व्यक्ति दिखा। तब इनके तब तब भी इनके मन में आया कि, और ये इन्होंने अपने सहकर्मियों से जाना भी कि हर व्यक्ति जो है वो कभी न कभी बीमार भी होता है और काफ़ी निर्बल हो जाता है। और फिर इन्हें एक मृत व्यक्ति मिला, मरा हुआ व्यक्ति, मरा हुआ व्यक्ति को देख के भी इन्हें समझ में आया कि हर व्यक्ति जो है अंत में मृत्यु को भी प्राप्त करता है। और चौथा जो इन्होंने देखी घटना, एक एक मस्त मौला, एक प्रसन्न चित्त सन्यासी इन्हें दिखा। तो इन चारों घटनाओं के बाद जो है इन इनके दिमाग में चलने वाला जो विचार मंथन है वो काफ़ी तेज हो गया और इन्हें लगा कि संसार जो है पूरे दुखों से भरा हुआ है। क्योंकि जैसे उन्होंने देखा कि आदमी वृद्ध हो रहा है, फिर आदमी जो है बीमार भी हो रहा है, फिर आदमी मृत्यु भी हो रही है, तो ऐसा जीवन किस काम का। तो ये सत्य की खोज में ये इनका दिमाग दौड़ने लगा। तो इन्होंने सोचा कि इसके लिए गृह त्याग किया जाए। तो इन्होंने उनतीस वर्ष की अवस्था में घर छोड़ दिया और ये सात वर्ष तक यहाँ वहाँ भटकते रहे। अपने प्रारंभिक दिनों में इन्होंने आलार कालाम, जो कि सांख्य दर्शन के गुरु थे, सांख्य दर्शन वही है जो कपिल ने शुरू किया था, और तो एक तो इनके गुरु हुए पहले आलार कालाम और दूसरे उनके गुरु हुए रुद्रक रामपुत्र। इनसे दीक्षा ली, इनके सानिध्य में रहे, किंतु उन्हें ज्ञान प्राप्त नहीं हुआ। आफ्टर ऑल इन्होंने पैंतीस वर्ष तक कठिन तपस्या की। उनतीस वर्ष में ये घर से निकले थे, मतलब छः साल तक, पैंतीस वर्ष तक ये कठिन तपस्या करते रहे। और फिर पैंतीस, पैंतीस वर्ष की उम्र में, मतलब छः साल की तपस्या के बाद पैंतीस वर्ष की उम्र में बोध गया में, जिसको उर्वेला एक स्थान है, उर्वेला कहा जाता है बोध गया में, वहाँ पर इनको आज के ही दिन, मतलब वैशाख पूर्णिमा के दिन रात्रि को निरंजना नदी के किनारे के तट पर एक पीपल के वृक्ष के नीचे चूँकि बैठे थे, वहाँ इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई। और जब इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई तब से भी वह बुद्ध कहलाए, शाक्य मुनि कहलाए, तथागत कहलाए, बुद्ध कहलाए। बुद्ध का मतलब जो है तार्किक बुद्धि या बुद्धि से ऊपर है, जिन्होंने सत्य जान लिया है। तथागत भी वही है कि जिनका ज्ञान सत्य है, जिनका जो ज्ञान है वो क्या है, सत्य है, तथागत है। शाक्य मुनि क्यों है? क्योंकि शाक्य वंश से संबंधित थे, शाक्य क्षत्रिय थे, इसलिए शाक्य मुनि कहलाए। तो यहाँ पर इम्पोर्टेंसी जो है इनका पह-, सबसे पहला स्थल जो हुआ ज्ञान प्राप्ति वाला, उर्वेला, बोध गया। बोध गया में पीपल के वृक्ष के नीचे ज्ञान प्राप्त हुआ, निरंजना नदी के तट पर। जो पीपल का वृक्ष है वो बौद्ध मतावलंबियों के लिए जो बोध गया का पीपल का वृक्ष है बहुत इंपॉर्टेंट है। हाँ, काफ़ी पुराना है। अब, अब तो आप समय पीरियड की यदि हम बात करें तो देखिए ईसा के से अभी दो हज़ार लगभग हो गए और इसके पहले पाँच सौ थे, मतलब पच्चीस सौ साल पहले। अब उस वृक्ष के कई, कई जो है वंश हो गए होंगे, एक के बाद दूसरे होते गए होंगे, और उस वृक्ष की रख रखाव की जिम्मेदारी जो है वो शासन ने एफ आर आई को दी हुई है। फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट देहरादून जो है उसके साइंटिस्ट को इसके रख रखाव की स्पेस, स्पेशल या विशेष जिम्मेदारी दी गई है। उस वृक्ष के बारे में और भी कई चीज़ें पता होनी चाहिए कि जो गौड़ शासक शशांक था, उन्होंने एक बार बोधि वृक्ष को ही काट दिया था, क्योंकि वो बौद्ध धर्म को समाप्त करना चाहता था, गुस्सा था। लेकिन इसके बाद भी बोधि वृक्ष दोबारा भी हो गया और ये चलता रहा। अब हम बात करें ज्ञान प्राप्ति के पश्चात बुद्ध, भगवान बुद्ध ने क्या किया, तो बुद्ध ने ज्ञान प्राप्ति के पश्चात सबसे पहले वो बनारस गए और वा, वाराणसी के पास में एक जगह है सारनाथ, जिसको हम ऋषिपत्तन भी कहते हैं, तो वहाँ पर सबसे पहला उपदेश दिया। इस पहले उपदेश को धर्म चक्र प्रवर्तन कहा जाता है। ठीक है, उस आप कुछ शब्दावली है जैसे धर्म चक्र प्रवर्तन, ये उनके द्वारा दिया जाने वाला जो पहला उपदेश दिया गया उसको कहा गया। फिर इसके बाद ये जीवन भर जब तक ये जिए, जब तक इन्होंने बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार के लिए लंबी लंबी यात्राएं की, अस्सी वर्ष तक जिए ये, और पैंतीस वर्ष की उम्र में इनको ज्ञान प्राप्त हुआ था, मतलब पैंतालीस वर्ष तक अपने जीते जी इन्होंने बौद्ध धर्म का प्रचार किया। और अंत में फिर ये कुशीनगर, जो कि वर्तमान में उत्तर प्रदेश में है, वहाँ चार सौ तिरासी ईसा पूर्व अस्सी वर्ष की उम्र में इन्होंने अपना शरीर त्यागा, जिसे महापरिनिर्वाण कहा गया। बुद्ध के जीवन से संबंधित चार चीज़ें आप याद रखिएगा। बुद्ध के जन्म को जो है, जन्म से लेके हमने सारी चीज़ें देख ली। अब जो याद रखना है वो क्या है, जब ग्रह त्यागा बुद्ध जी ने, तब इसको कहा गया महाभिनिष्क्रमण, महाभिनिष्क्रमण। फिर जब उनको ज्ञान प्राप्त हुआ उसको कहा गया संबोधि। फिर जब उन्होंने पहला उपदेश दिया सारनाथ में, तब कहा गया धर्मचक्र प्रवर्तन। और जब मृत्यु हुई उसको कहा गया महापरिनिर्वाण। तो ये बुद्ध के जीवन की चार घटनाएं हैं। अब हम देखें बौद्ध धर्म के सिद्धांत। तो गौतम बुद्ध बहुत बड़े जो है सामाजिक सुधारक थे, व्यवहारिक सुधारक थे। वो अनावश्यक तर्क में नहीं उलझते थे, बल्कि वो सत्य की खोज और समस्या, संसार की जो समस्याएं हैं उनको, उनके हल ढूंढने में उन्होंने अपना समय लगाया। और उन, उनका जो सामान्य सिद्धांत था कि संसार दुखमय है और दुख लोग जो क्यों पाते हैं उसका क्या कारण है और किस तरीके से निराकरण किया जाए, इसी को क्या कहते हैं, चार आर्य सत्य। तो चार आर्य सत्य कौन कौन से हैं? पहला है दुख, दूसरा है दुख समुदाय, तीसरा है दुख निरोध और चौथा है दुख निरोध गामिनी प्रतिपदा। अब इनके अर्थ को हम जान लें। पहला दुख है, मतलब संसार पूरा दुखों से भरा हुआ है, पहला है। फिर दूसरा है दुख, दुख का समुदाय, मतलब दुख भर नहीं है, एक चूंकि एक दुख से दूसरा दुख उपजता है, आप तो ये समुदाय दुखों का क्या है, एक समुदाय है। फिर दुख का निरोध भी है, दुख के, दुख को दूर करने के उपाय हैं। और चौथा वो उपाय बताया उन्होंने कि उपाय क्या है, तो अष्टांगिक मार्ग के रूप में है ये उपाय। तो गौतम बुद्ध जी की तुलना आप एक डॉक्टर से कह कर सकते हैं, जो कि उन्होंने एक रोग का पहले कारण बताया और इसके तत्पश्चात उसका इलाज बताया। तो ये चार आर्यसत्य हुए। अब हम अष्टांगिक मार्ग की, की बात करें, जो दुख को दूर करने के कारण बताता है। एक बार मैं और बता दूं कि जो दुख, भगवान बुद्ध ने दुखों का मूल कारण अवि, अविद्या को बताया। दुखों का मूल कारण अविद्या मतलब इच्छा। उन्होंने कहा कि इच्छाओं से ही दुख उत्पन्न होता है। एक उन्होंने प्रतीत, प्रतीत्यसमुत्पाद का सिद्धांत दिया था। बौद्ध धर्म में प्रतीत्यसमुत्पाद का सिद्धांत बहुत अधिक इंपॉर्टेंट है। क्या है कि कार्य कारण का सिद्धांत कहते हैं कि किसी कारण से ही कोई चीज, अन्य चीज उत्पन्न होती है। जैसे हमें इच्छा हुई तो हमें इच्छा पूर्ति नहीं हुई तो दुख हुआ, ठीक है। तो ये है प्रतीत्यसमुत्पाद का सिद्धांत। और चार आर्य सत्य इससे आप इस तरीके से कोरिलेट कर सकते हैं। फिर इन्हों, इन्हें दूर करने के लिए जो अष्टांगिक मार्ग हैं उनमें आठ चीज़ें उन्होंने बताया। सम्यक दृष्टि मतलब सत्य और असत्य का पालन किया जाए, है ना, मतलब समझा जाए सत्य असत्य अलग अलग क्या क्या हैं, और इस सत्य असत्य की सही परख कैसे हो जाएगी होगी, जब आप इन चार आर्य सत्यों की सही परख कर पाएंगे तब आप सत्य असत्य को जान पाएंगे। सम्यक संकल्प मतलब इच्छा और शरीर हिंसा से रहित होकर कोई संकल्प करना। सम्यक वाणी, सदा सत्य और मृदु वाणी का प्रयोग करना। सम्यक कर्म, अच्छे कर्मों में संलग्न रहना। सम्यक जीवन मतलब सदाचार युक्त जीवन व्यतीत करना। सम्यक व्यायाम, व्यायाम का मतलब यहाँ है विवेकपूर्ण प्रयत्न करना। सम्यक स्मृति, स्मृति का मतलब यह अपने कर्मों को सावधानी पूर्वक आप निरंतर ध्यान में रखते हुए, ईश्वर को ध्यान में रखते हुए करें। सम्यक समाधि, चित्त की समुचित एकाग्रता को उन्होंने सम्यक समाधि कहा है। यदि कोई व्यक्ति इन आठ मार्गों का या आठ भागों का अनुसरण करे तो निर्वाण प्राप्ति हो सकती है। और इसके लिए जो प्रतीत्यसमुत्पाद की बात है उस पर हमने अभी चर्चा कर ली है। साथ ही उन्होंने दस सीलों का भी प्रतिपादन किया। जो दो दस सील थे ये दो भागों में थे। जो सामान्य गृहस्थ थे जिनको उपासक कहा जाता था उनके लिए पांच सील थे, और जो भिक्षुक थे तो उनके लिए क्या थे, दस सील थे। तो ये दस सील कौन कौन से थे? सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह, मद्य सेवन न करना, समय असमय भोजन न करना, सुखमय बिस्तर पर न सोना, आभूषणों का त्याग, स्त्रियों से दूर मतलब ब्रह्मचार और व्यभिचार से दूर। इसमें शुरू के पांच जो हैं वो गृहस्थों के लिए थे, और इसके पूरे जो आगे के पांच हैं वो भिक्षुओं के लिए थे जिन्होंने जिन्होंने अपना गृहस्थ छोड़ चुके हैं। अब हम बात करें बौद्ध दर्शन के बारे में, जो दो तीन शब्द दिखाई देते हैं आपको। जैसे पहला अनीश्वरवाद है कि भगवान बुद्ध, गौतम बुद्ध जो हैं ये ईश्वर की सत्ता में विश्वास नहीं करते थे। ठीक है, गौतम बुद्ध ईश्वर की सत्ता में विश्वास नहीं करते थे, पहली बात। शून्यवाद का क्या तात्पर्य है? इन्होंने इनके अनुसार संसार की समस्त वस्तुएं और पदार्थ सत्ताहीन हैं। अनात्मवाद, आत्मा को ये नहीं मानते थे। क्षणिकवाद, संसार में कोई भी चीज़ बोले स्थिर नहीं है, सब क्षणभंगुर है। फिर हम देखें बौद्ध संघ, तो बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार के लिए बौद्ध संघ की स्थापना हुई। बौद्ध संघ में प्रविष्ट होने को उपसंपदा कहा जाता था और सबसे पहले आपको श्रमण का दर्जा मिलता है। इसके बाद जब दस वर्ष हो जाते हैं तब फिर भिक्षु का दर्जा मिलता है। कौन लोग <clears throat> सॉरी कौन लोग बौद्ध संघ में शामिल नहीं हो सकते? तो उसका उन्होंने कहा है कि अल्पवयस्क, चोर, हत्यारे, ऋणी व्यक्ति, दास, रोगी, इनका प्रवेश बौद्ध संघ में वर्जित था। और बौद्ध धर्म ने वर्ण व्यवस्था और जाति व्यवस्था इस पर घोर प्रहार किया। सबसे ज़्यादा ये वर्ण व्यवस्था, जाति व्यवस्था के ही कटु आलोचक थे।
अब बात आती है आपको बौद्ध संघ के बाद बौद्ध संगीतियाँ। तो चार बौद्ध संगीतियाँ हुई। यदि हम परीक्षा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो ये काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है। या आप टेबल में देख रहे हैं कि ये कब हुई, कहाँ हुई, किस किसके समय हुई, अध्यक्ष कौन था और कार्य कौन थे। तो पहली बौद्ध संगीति चार सौ तिरासी ईसा पूर्व, मतलब जब गौतम बुद्ध जी की मृत्यु हुई उसी साल हुई। राजगृह में हुई थी ये, और उस समय शासक था अजातशत्रु हर्यक वंश के। अध्यक्ष इसमें थे महाकश्यप, और इसमें यह हुआ कि बुद्ध के उपदेशों को दो पिट दो ग्रंथों में संकलित किया गया, पहला सुत्त पिटक और दूसरा विनय पिटक। सुत्त पिटक आनंद ने मतलब संकलन किया और विनय पिटक का उपाली ने। अब द्वितीय बौद्ध संगीति तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुई। ये वैशाली में हुई। शासक था उस समय शिशुनाग वंश का कालाशोक, अध्यक्ष साबक मीर, और बौद्ध धर्म दो भागों में, दो वर्गों में विभाजित हुआ, स्था स्थाविर और महासांघिक। तृतीय बौद्ध संगीति दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व में पाटलिपुत्र में हुई। अशोक, मौर्य वंश का अशोक महान जो है वो शासक था। मोगलीपुत्र तिस्य अध्यक्ष थे। इस समय जो है तीसरा पिटक है ना, अभिधम्म पिटक, उसकी रचना की गई और संघ भेद रोकने के लिए कुछ कठोर नियम बनाए गए। चौथी बौद्ध संगीति एक हजार ईसा पूर्व में हुई, कश्मीर के कुंडलवन में। शासक कुषाण वंश के कनिष्क था, अध्यक्ष वसुमित्र थे और उपाध्यक्ष अश्वघोष थे। विभाषा शास्त्र नामक एक टीका ग्रंथ लिखा गया और बौद्ध संप्रदाय फिर से अगेन दो भागों में बट गया, हीनयान और महायान। अब हम हीनयान और महायान को समझ लें, दोनों में क्या अंतर है। तो हीनयान में क्या होता है, ये रूढ़िवादी कहलाते हैं और महायान परिवर्तनवादी कहलाते हैं। हीनयान में बुद्ध को महापुरुष बोला गया है, जबकि महायान में बुद्ध को भगवान या देवता के रूप में मान्यता मिली है। हीनयान में बुद्ध के प्रतीकों को दर्शाया गया है, जबकि महायान में क्या हुआ है, बुद्ध की मूर्ति पूजा शुरू कर दी गई है। ये दोनों में अंतर है। अब हम चर्चा करें बोधिसत्व क्या है, तो ये महायान से संबंधित है। महायान का आदर्श बोधिसत्व है और बोधिसत्व में यह है कि जब कोई स्वयं निर्माण, जिन्हें निर्माण प्राप्ति के जो हकदार हैं, लेकिन अन्य अन्य लोगों की सहायता के लिए, अन्य लोगों के मदद के लिए जो अपने निर्माण प्राप्ति को विलंबित करते हैं, तब वो बोधिसत्व के रूप में मान, माने जाते हैं। और ये किसी भी रूप में, मनुष्य या पशु के रूप में हो सकते हैं। जैसे इसमें देखा जाए तो और कीतेश्वर हैं, मंजुनाथ है, मैत्रेय हैं, जो भाभी बुद्ध कहे गए हैं मैत्रेय, वो शामिल हैं। बौद्ध साहित्य की हम बात करें तो सबसे इम्पोर्टेंट है त्रिपिटक, तीन पिटक हैं, सुत्त पिटक, विनय पिटक, अभिधम्म पिटक। सुत्त पिटक क्या है? सुत्त पिटक में बौद्ध धर्म के सिद्धांतों का वर्णन है।
ये भी पांच भागों में है, सुत्त पिटक दीर्घ निकाय, मध्यम निकाय, संयुक्त निकाय, अंगुत्तर निकाय, खुद्दक निकाय। सुत्त पिटक की रचना इनके प्रिय शिष्य आनंद ने की थी। फिर विनय पिटक की बात करें तो विनय पिटक में बौद्ध मठों में रहने वाले भिक्षु और भिक्षुणियों के लिए अनुशासन संबंधी नियम दिए गए हैं। विनय पिटक की रचना उपाली ने की। अभिधम्म पिटक जो तीसरा है उसमें क्या है, तो उसमें बुद्ध के सिद्धांतों और उपदेशों की दार्शनिक व्याख्या है और इनका संकलन किसने किया, तृतीय बौद्ध संगीति में मोगलीपुत्र तिष्य ने किया था। कुछ अन्य ग्रंथों की बात करें हम पाली भाषा के, तो मिलिंदपन्हो हैं जो ईसा की प्रथम दो शताब्दियों के विषय में जानकारी जिससे मिलती है, जिसमें पता चलता है कि यूनानी शासक मिले-, मिलेंडर, जिसको मिलिंद कहा गया है, और बौद्ध भिक्षु नागसेन, इन दोनों के बीच वार्तालाप या बौद्ध मत पे जो चर्चा हुई थी उसका उल्लेख है। दीपवंश में सिंगल दीप मतलब श्रीलंका के इतिहास पर प्रकाश डलता है। महावंश में मगध के शासकों से संबंधित सूची मिलती है। जातक कथाएं भी हैं एक। जातक कथाएं क्या हैं, भगवान बुद्ध के पूर्व जन्मों की कथाएं हैं, ये भी पाली भाषा में है। महावस्तु ये त्रिपिटक से संबंधित ग्रंथ है। बुद्ध चरित अश्वघोष की रचना है, आपको पता है अश्वघोष की रचना बुद्ध, बुद्ध चरित है। सुंदरानंद सारिपुत्र प्रकरण है जिसमें बुद्ध चरित सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब हम बात कर लें संक्षिप्त में कि स्तूप बिहार और चैत्य में क्या अंतर है। तो स्तूप तो आप जानते हैं, स्तूप जो है वो मृतक की चिता के समान है, मतलब जैसे चिता बना देते हैं ना, तो उसी फॉर्म में है स्तूप। और कई प्रकार के स्तूप होते हैं, शारीरिक स्तूप, पारिभौगिक स्तूप, उद्देश्य का स्तूप, पूजा के लिए बनाए गए स्तूप। इन, इनके हिस्से भी अलग-अलग होते हैं, जैसे इसमें एक कुछ आसपास रेलिंग या वेदिका बनी होती है, हर्मिका बनी होती है, छत्र होता है। कुछ महत्वपूर्ण स्तूपों की बात करें तो जैसे सांची का स्तूप है, मध्य प्रदेश में रायसेन जिले में है, जिसको यूनेस्को ने अपने विश्व धरोहर सूची में शामिल किया है। धमेक स्तूप है राज उत्तर प्रदेश में, मध्य प्रदेश के सतना जिले में भरहुत स्तूप है, अमरावती स्तूप है। अब जो पूजा के लिए स्तूप बनाए जाते थे, जिसको हम पूजार्थक, पूजार्थक स्तूप कह सकते हैं या बौद्ध मंदिर कह सकते हैं, इनको क्या बोलने लगे हम, चैत्य। ठीक है, तो पहला स्तूप जिसमें कुछ चिन्ह रखे गए एक समाधि के तौर पे। फिर चैत्य में क्या हुआ, पूजा हेतु बनाया गया स्तूप या बौद्ध मंदिर कह लीजिए। और फिर चूंकि जो ये सब करेंगे भिच-, भिसु, भिक्षु लोग, वो रहेंगे आसपास, उनके रहने के लिए जो बनाया गया वो क्या बनाया गया, बिहार। मतलब बौद्ध चैत्यों के पास भिक्षुओं के रहने के लिए जो आवास बनाया गया उनको क्या कहा गया, बिहार कहा गया। तो ये हुआ स्तूप, विहार और चैत्य में अंतर। अब हम देखें कि बौद्ध धर्म उस समय जो है किस तरीके से प्रचार प्रसार हुआ और किस तरीके से बौद्ध धर्म ने लोकप्रियता हासिल की। तो यदि हम उसकी बात करें तो कुछ इसके पहले हम एक दो चीज़ें और बता दें जो पिछले इस लेक्चर में मैं बताना भूल गया हूँ कि बौद्ध धर्म में शुरुआत में सिर्फ जो है पुरुषों को प्रवेश था, लेकिन अपने शिष्य आनंद के कहने पे भगवान बुद्ध ने जो है महिलाओं को प्रवेश भी बौद्ध संघ में दिया। और सबसे पहली, अ, प्रवेश पाने वाली महिला जो इन्हीं की सौतेली माँ है माँ है जिन्होंने जिन्होंने इनका पालन पोषण किया, प्रजापति गौतमी बनी। पुनर्जन्म को मानता है बौद्ध धर्म। बौद्ध धर्म में हमने ये तो देख लिया कि ईश्वर को नहीं मानता है, आत्मा को नहीं मानता, लेकिन पुनर्जन्म को मानता है। और जब पुनर्जन्म को मानता है तो कर्मफल को ही मानना पड़ेगा, क्योंकि सामान्य सी बात है, जो व्यक्ति कार्य कर रहा है उसके कर्मों के फल के रूप में ही उसका पुनर्जन्म हो रहा है, क्योंकि इस जन्म में उसने जो काम किया उसका फल तो पूरा मिल नहीं पाया, तो उस उन फलों की प्राप्ति के लिए उसको क्या लेना पड़ रहा है? पुनर्जन्म। तो कर्म फल और पुनर्जन्म दोनों पे ये विश्वास करते थे और क्षण भंगुर मानते थे जीवन को, क्षणिकवाद से संबंधित थे। अब हम देखें कि बौद्ध धर्म किस तरीके से प्रचारित हुआ और लोकप्रिय कैसे बना। तो सबसे पहली बात कि वर्ण व्यवस्था की निंदा की गई बौद्ध धर्म में, और उस समय वर्ण व्यवस्था जो है, क्षत्रिय, ब्राह्मण, वैश्य, शूद्र, उस समय और कुछ हद तक आज भी जो हिंदू धर्म में कई स्तरीकरण हैं, किसी को उच्च और किसी को निम्न मानना, ये जो है बौद्ध धर्म के उदय का कारण बना। जो निम्न वर्ग के हिंदू थे उन्होंने अधिक से अधिक मात्रा में बौद्ध धर्म ज्वाइन किया। तो ये सबसे जो लोकप्रियता का पहला कारण क्या हुआ? वर्ण व्यवस्था, क्योंकि जो मगध के निवासी थे इस धर्म की ओर तुरंत उन्मुख हुए। क्यों? क्योंकि वो कट्टर ब्राह्मण उनको नीच मानते थे। तो बहुत तेजी से फैला मगध और आसपास के क्षेत्रों में ये। दूसरा, बौद्ध धर्म में पशु हत्या को हतोत्साहित किया गया। मतलब वैदिक धर्म में चूंकि उस समय पशु बलि बहुत ज़्यादा होती थी, ठीक है, अब बौद्ध धर्म में बोला गया कि नहीं, पशु हत्या उचित नहीं है, तो ये सारे पशु किसमें काम आने लगे? खेती में। तो इस तरीके से कृषि अर्थव्यवस्था को प्रोत्साहन मिला इसके थ्रू। तीसरा, चूंकि बौद्ध धर्म में मुनाफाखोरी और महाजनी व्यवस्था को भी जायज करा दिया गया, इसलिए व्यापार वाणिज्य भी बढ़ा। चौथा, भगवान बुद्ध, महात्मा गौतम गौतम बुद्ध का व्यक्तित्व, खुद का व्यक्तित्व भी बौद्ध धर्म के प्रचार का मुख्य कारण बना। पांचवा कारण था पाली भाषा में, जो समय जन सामान्य की भाषा थी पाली भाषा, चूंकि उस भाषा में बौद्ध धर्म का प्रचार किया गया, इसलिए भी अधिक मात्रा में ये बढ़ा। बुद्ध धर्म के त्रिरत्न हैं, त्रि अंग हैं, त्रिरत्न बोल दीजिए, त्रि अंग बोल दीजिए, बुद्धम, बुद्ध, संघ और धम्म। तो सभी का बुद्ध, संघ और धम्म सभी का इसके प्रचार प्रसार में योगदान रहा। इसके अतिरिक्त तत्कालीन शासकों ने भी बौद्ध मत के प्रचार प्रसार में काफ़ी हद तक योगदान दिया। जैसे मगध शासक हैं, कौशल के शासक हैं, मौर्य सम्राट हैं, विशेष रूप से सम्राट अशोक का नाम आता है, जिन्होंने स्वयं तो प्रचार प्रसार किया ही, लेख, शिलालेख, स्तंभ लेख इनके माध्यम से किया। साथ ही विदेशों में अपने धर्म दूतों के माध्यम से अपने पुत्र महेंद्र और संघमित्रा को उन्होंने जो है श्रीलंका भेजा, साथ ही पश्चिम एशिया, मध्य एशिया तक प्रचार प्रसार किया। तो प्रमुख शासकों ने जो तत्कालीन समय में थे उन्होंने भी इस धर्म की लोकप्रियता में और प्रचार प्रसार में काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। अब बात आती है कि हर चीज़ में कुछ ना कुछ कमी आने लगती है, डाउनफॉल होता है, तो बौद्ध धर्म भी धीरे धीरे कुछ ऐसे परिवर्तनों के दौर से गुजरा कि उसमें थोड़ा सा पतन के कारण मतलब दिखाई देने लगे या थोड़ा कम प्रभाव थोड़ा कम दिखाई देने लगा। तो उसका क्या कारण था कि धीरे धीरे बौद्ध धर्म में भी ब्राह्मणवादी क्रियाकलापों का समावेश हो गया, ठीक है। तो जो एक विशिष्ट पहचान थी, एक आसान धर्म था, वो वो धीरे धीरे अपनी विशिष्ट पहचान बौद्ध धर्म ने खोना शुरू किया। फिर बौद्ध धर्म में भी कर्मकांड शुरू हो गए। बौद्ध भिक्षु थे जो थे वो आम लोगों से दूरी उन्होंने धीरे धीरे बनानी शुरू की। पाली भाषा त्याग के बौद्ध बौद्ध जो है धर्म ग्रंथ हम संस्कृत की ओर उनमें रचना होने लगी, तो फिर एक दूरी बढ़ने लगी। बौद्ध मठ और विहार वो भी कुरीतियों के केंद्र होने लगे। बौद्ध मठों में भी अधिक धन संचय होने के कारण वो भी वहाँ पे भी अव्यवस्था फैली और आक्रमणकारियों के शिकार हुए। बाद में जो कुछ शासक हुए हैं, जैसे वो शुंग हों, कण्व वंश हों, आंध्र सातवाहन वंश हों, गुप्त वंश हों, इन्होंने ब्राह्मण धर्म को चूँकि संरक्षण दिया, बौद्ध धर्म को संरक्षण नहीं दिया, तो इसलिए भी बौद्ध धर्म में कमी आई। और बाद में शैव धर्म से एक टक्कर हो गई बौद्ध धर्म के सीधे, मतलब यहाँ तक कि शैव मतावलंबी जो राजा शशांक था उसने बोध गया के बोधि वृक्ष को ही कटवा लिया था, कटवा दिया था, इतना जो है वैमनस्य हो गया। तो इन सब चीज़ों के कारण बौद्ध धर्म में थोड़ा थोड़ा परिवर्तन दिखाई देते हैं। अब हम देखते हैं कि बौद्ध धर्म के क्या प्रभाव पड़े समाज पे। तो बहुत अधिक समाज में सबसे पहला पहला प्रभाव तो हम ये देख सकते हैं कि वर्ण व्यवस्था, क्योंकि वर्ण व्यवस्था ये ब्राह्मण ग्रंथों के द्वारा समर्पित समर्पित थी और इन बौद्ध धर्म ने वर्ण व्यवस्था को बिल्कुल नकार दिया और उन्होंने किस चीज़ को बल दिया? सामाजिक समानता। समाज का कोई भी व्यक्ति धार्मिक रूप से समान है, तो सामाजिक समानता का प्रतिपादन किया बौद्ध मत ने, सबसे इम्पोर्टेंट ये। दूसरा, महिलाओं के प्रति भी सहानुभूति रखी, महिलाओं को भी उन्होंने बौद्ध संघ में प्रवेश दे के महिलाओं की सशक्तिकरण या महिलाओं को बराबरी का दर्जा दिया, ऐसा कह सकते हैं। तीसरा, चूंकि उन्होंने पशु बलि को छोड़ा, मतलब कृषि अर्थव्यवस्था पर ध्यान दिया, साथ ही व्यापार वाणिज्य को प्रोत्साहन दिया, क्योंकि उन्होंने सूदखोरी को बुरा नहीं माना। लेकिन जैसे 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 उन्होंने सामाजिक असमानता बढ़ती हुई देखी तो गौतम गौतम बुद्ध ने धन संचय नहीं करने की बात की ताकि एक सामाजिक समानता बनी रहे। एक और ख़ास बात, संघ में चूंकि कर्जदारों को, दासों को प्रवेश नहीं दिया गया, क्यों? ताकि कोई ऐसा ना हो कि कोई अपराधी या कर्जदार हो जाए और सीधे संघ में जाके वो शरण ले ले, इसलिए इनको प्रवेश संघ में नहीं दिया गया। दास लोग भी उस समय कृषि में चूंकि ज़्यादा से ज़्यादा काम कर रहे थे, इसलिए गिरावट ना, इसलिए दासों को भी संघ में प्रवेश नहीं दिया गया। राजनीतिक क्षेत्र में देखें तो जिस शासक ने बौद्ध मत अपनाया, अशोक की बात कर लें विशेष रूप से, तो वो शांतिपूर्वक काफ़ी समय तक, लंबे समय तक जो है वो शासन कर सके और वर्ल्ड वाइड उन्होंने उस उसको अपने आप को एक कूटनीतिक तरीके से भी अच्छा कार्य कर सके। सबसे ज़्यादा परिवर्तन हमें दिखाई देता है साहित्य और संस्कृति में, क्योंकि ये पाली भाषा लोकल जो क्षेत्रीय भाषा थी उस समय जन सामान्य की भाषा थी, उसमें बौद्ध ग्रंथों की रचना हुई तो पाली भाषा बहुत अधिक समृद्ध हुई। बौद्ध कई बौद्ध विहार शिक्षा के बड़े बड़े केंद्र हो गए, आवासीय विश्वविद्यालय बन गए, जैसे नालंदा विश्वविद्यालय है, विक्रमशिला विश्वविद्यालय है, और भी कई बौद्ध धर्म कला के केंद्र हुए, जैसे सांची है, भरहुत है, सारनाथ है। मूर्ति कला का निर्माण शुरू हुआ। हालांकि पहला मूर्ति मथुरा शैली में बनी, लेकिन अधिक से अधिक मूर्ति किसमें बनी, फिर गांधार शैली में बनी। मतलब हम ये कह सकते हैं कि भारत में मूर्ति पूजा में सबसे पहले मूर्ति जो है गौतम बुद्ध जी की ही बनी। तो ये बौद्ध बौद्ध धर्म का जो क्या क्या प्रभाव पड़ा, फर्क पड़ा, उस पर है। अब हम बौद्ध और जैन मतों की तुलना यदि करें तो हम समानता और असमानता दो बिंदुओं पे देखेंगे। समानता यह है कि दोनों ही, दोनों बौद्ध धर्म और जैन धर्म दोनों के संस्थापक जो थे वो क्षत्रिय कुल के थे, पहली समानता। दूसरी समानता, वेदों को ये नहीं मानते थे, वेद वेदों में कोई आस्था दोनों के में नहीं थी। अभी हम समानता वाले बिंदु देख रहे हैं। तीसरा, ये कर्म कांडों को नहीं मानते थे। चौथा, दोनों लोग कर्म और पुनर्जन्म को मानते थे। अब असमानता के बिंदु देखें तो बौद्ध निर्माण इसी जीवन में मानते थे कि इसी जीवन में बौद्धों के मानना है कि इसी जीवन में निर्माण संभव है, जबकि जैन बोलते हैं कि शरीर से मुक्ति के पश्चात ही निर्माण मिलेगा। तो ये इसी जन्म में मानते हैं और वो शरीर से मुक्ति के बाद। बौद्ध मत मतों ने क्या कि बौद्ध मत हमेशा मध्यम मार्ग मार्ग है, मध्यम मार्ग पे उपदेश देता है, जबकि जैन जो है कठोर साधना पे बल देते हैं। गौतम महावीर स्वामी ने बुद्ध की अपेक्षा अहिंसा, अपरिग्रह पर बहुत ज़्यादा बल दिया है। बौद्ध धर्म ग्रंथ पाली और फिर तत्पश्चात को संस्कृत में लिखे गए, जबकि जैन ग्रंथ धर्म ग्रंथ है वो प्राकृत में लिखे गए हैं। ये सामान्य बातें हुई बौद्ध और जैन धर्मों की आ, मतों की। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। धन्यवाद।